आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के शर्मा गेस से भूगोल के chapter 3 के question answer को पढ़ने वाले हैं। हमारे पास जो chapter 3 है इसका नाम है jal sansadhan, और आज की इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर के कंप्लीट question answer को पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर मैं आपको हर एक क्वेश्चन को अपने लैंग्वेज में बताऊंगा, यानी यहाँ पर कोई भी शर्मा गेस का लैंग्वेज नहीं होने वाला है। तो चलिए एक एक करके हम लोग सारे क्वेश्चन के आंसर को देखते हैं। हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, देखिए पहला बात, यहाँ तो जो भी क्वेश्चन है सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये हर एक क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाऊंगा। अगर आप एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आप इन क्वेश्चंस को ज़िंदगी में कभी भी नहीं भूलेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि जल दुर्लभता क्या है, इसके मुख्य कारण क्या है। बात समझ में आया कि आपको बताना है कि जल दुर्लभता क्या है और ये जो जल दुर्लभता है इसका मुख्य कारण क्या है, यानी इसका रीजन क्या है, मतलब क्यों जल दुर्लभता हो रही है। ठीक है, तो देखिए इसका उत्तर क्या है कि हम जानते हैं कि जल एक ऐसा संसाधन है जो कभी समाप्त नहीं होगा। मतलब जल क्या है, एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है जो कि कभी भी समाप्त नहीं होगा। परंतु जल के असमान वितरण, जल का असमान वितरण मतलब क्या हो गया कि अर्थात कहीं पर जल अधिक है तो कहीं पर जल कम है। जल की अत्यधिक मांग एवं जल के गलत उपयोग के कारण जल स्तर लगातार नीचे जा रहा है तथा जल की कमी हो रही है। जल की कमी की इस समस्या को जल दुर्लभता कहते हैं। यहाँ पर जल्द नहीं लिखना है, आपको लिखना है जल, जल, जल। समझिए यहाँ पर जल का असमान वितरण, इसका मतलब क्या हुआ कि कहीं पर जल अधिक मात्रा में है तो कहीं पर जल कम मात्रा में है। जल दुर्लभता मतलब क्या हो गया कि जल की कमी। मतलब देखिए यहाँ पर आंसर बताया क्या जा रहा है कि हम जानते हैं कि जल एक ऐसा संसाधन है जो कभी समाप्त नहीं होगा, यानी कि जल एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है। परंतु जल के असमान वितरण यानी कि कहीं पर जल अधिक मात्रा में है तो कहीं पर जल कम मात्रा में है, और जल की अत्यधिक मांग, और देखिए जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है तो जल का जो डिमांड है ये भी बहुत ही अधिक मात्रा में बढ़ रहा है। और देखिए बहुत ही अधिकतर जगहों पर क्या किया जाता है, जल का गलत उपयोग किया जाता है। तो इन कारणों से क्या हो रहा है कि जो भौमजल स्तर है ये धीरे धीरे नीचे जा रहा है और जल की कमी हो रही है। और जल की कमी की इसी समस्या को हम लोग क्या कहते हैं सर, तो जल दुर्लभता कहते हैं। समझ में आया, जल दुर्लभता यानी कि जल की कमी। तो जल की कमी की जो समस्या है उसे ही हम लोग जल दुर्लभता कहेंगे। अब देखिए जल दुर्लभता का मेन रीजन क्या है, क्या कारण है। तो पहला कारण तो आपको यहीं पर दिख रहा है सर, क्या है कि जल के गलत उपयोग। अगर हम लोग जल का गल, गलत उपयोग करेंगे तो क्या होगा, जल दुर्लभता होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं। तो आगे देखिए जल दुर्लभता के निम्नलिखित कारण है। क्या कारण है? तो पहला कारण, हम जानते हैं कि पृथ्वी पर तीन भाग जल एवं एक भाग स्थल है। पृथ्वी में क्या है? तीन भाग जल है तो एक भाग स्थल है, फिर भी जल की कमी हो रही है। देखिए अगर पृथ्वी पर देखा जाए तो अधिक मात्रा में पानी है, क्योंकि तीन भाग में पानी है, एक भाग में स्थल है, तो पानी की मात्रा अधिक है, लेकिन फिर भी पानी की कमी हो रही है, यानी कि जल की कमी हो रही है। क्यों हो रही है? तो क्योंकि यह जल अधिक से अधिक मात्रा में समुद्र में उपस्थित है और हम जानते हैं कि समुद्र का जल नमकीन होता है, इसलिए हम इस जल का उपयोग नहीं कर सकते। समझ में आया? जैसे कि हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी में क्या है, तीन भाग जल है, लेकिन फिर भी पानी की कमी होती है, यानी जल की कमी होती है। क्यों होती है? तो ये जो अधिक मात्रा में जो पानी है, जो तीन भाग में पानी है, तो अधिकतर मात्रा में जो पानी है, जल है, यह कहाँ पर है? समुद्र में उपस्थित है। और हम ये भी जानते हैं कि समुद्र का जो जल होता है ये नमकीन होता है, यानी कि लवणीय होता है, जो हम लोग, जिसका हम लोग उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो पहला कारण ये हो गया। दूसरा देखिए, दिन प्रतिदिन जनसंख्या बढ़ रही है, इससे भी जल की कमी हो रही है। बात समझ में आया? दिन प्रतिदिन क्या हो रही है कि जनसंख्या बढ़ रही है, इससे भी पानी की कमी हो रही है, यानी कि जल दुर्लभता का ये भी एक कारण है। आगे बात करें तो देखिए, आजकल के लालची आदमी पैसा कमाने के चलते पेड़ पौधों की अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं, जिससे समय पर वर्षा नहीं हो रही है और पानी की कमी होते जा रही है। बात समझ में आया कि जो लालची आदमी है उन लोग पैसा कमाने के चलते क्या कर रहे हैं, पेड़ पौधों के अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं, जिससे ना तो समय पर वर्षा हो रही है और ना ही पानी हो रही है, और ये भी क्या है, जल दुर्लभता का एक कारण है। आगे देखें, आजकल जगह जगह पर उद्योग एवं कारखाने लगाए जा रहे हैं और हम जानते हैं कि उद्योग एवं कारखानों में बहुत मात्रा में बहुत पानी लगता है। इस उद्योग एवं कारखानों के कारण भी जल दुर्लभता हो रही है। बात समझ में आया कि आजकल जगह जगह पर आपको फैक्ट्री, उद्योग, कारखाना मिला मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो हम सभी जानते हैं कि जो उद्योग है, कारखाना है, इन सभी में भी बहुत ही अधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है और यह भी क्या है, जल दुर्लभता का एक कारण है। क्लियर है? आगे बढ़ें तो आगे देखिए, जब हम खेतों की सिंचाई करने के लिए करने के लिए आवश्यकता से अधिक मात्रा, आवश्यकता से अधिक पानी का उपयोग करते हैं तो इससे भी पानी की कमी होती है। बात समझ में आया कि देखिए, जब हम लोग खेतों की सिंचाई करते हैं तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि आवश्यकता से अधिक पानी का उपयोग करते हैं, तो इससे भी क्या होती है, पानी की कमी होती है, यानी कि यह भी एक जल दुर्लभता का कारण है। आगे बात करें तो आगे देखिए, बिजली उत्पादन के लिए भी एक बड़ी मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है, इससे भी पानी पानी की कमी होती है, मतलब ये भी क्या है, एक जल दुर्लभता का कारण है। क्लियर है? आगे बात करें तो चलिए आगे क्वेश्चंस को देख लेते हैं। हमारे पास जो अगला क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जिक्र मैं आपसे मतलब जो हमारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था ना, जहां पर मैंने आपको पिछले वीडियो में जो एक अंक वाला क्वेश्चन बताया था, वहां से मैं इस क्वेश्चन का डिस्कशन कर रहा हूं आपसे। तो चलिए वो दिन आ गया है, इस क्वेश्चन को देखने का दिन आ गया है। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं, साथ ही इसके आंसर को बहुत ही सिंपल तरीके से और चित्र के माध्यम से समझेंगे ताकि एक ही बार में आपके दिमाग में बैठ जाए और आप इसको एग्जाम में बहुत ही अच्छे तरीके से लिख पाएँ। तो देखिए हमारे पास क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन क्या है कि व्याख्या करें कि जल किस प्रकार नवीकरणीय योग्य संसाधन है। जल क्या है? एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है। या इसका मतलब क्या हो गया, नवीकरणीय योग्य मतलब क्या हो गया कि जो कभी समाप्त नहीं होंगे, पहला बात। दूसरा बात क्या कि जिसको हम लोग एक बार यूज करेंगे तो कुछ समय पश्चात, एक निश्चित समय अंतराल के बाद जिसे हम लोग दोबारा प्राप्त कर सकते हैं, उसे ही हम लोग क्या कहेंगे, नवीकरणीय योग्य संसाधन कहेंगे। और जल भी क्या होता है कि नवीकरणीय योग्य संसाधन होता है। तो जैसे हमने यहाँ पर लिखा है कि नवीकरणीय योग्य संसाधन, ठीक है, एक ही बार लिखिएगा, दो बार लिखने की जरूरत नहीं है। तो नवीकरणीय योग्य संसाधन क्या होता है, तो ऐसे संसाधन जो कभी समाप्त नहीं होते तथा एक बार उपयोग करने के बाद एक निश्चित समय अंतराल के बाद जिन्हें दोबारा प्राप्त किया जा सकता है, इस प्रकार के संसाधन को नवीकरणीय संसाधन कहते हैं। यहाँ तक आप समझ गए। तो इस परिभाषा के आधार से देखा जाए तो जल भी एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है। अगर इस डेफिनेशन को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो यहाँ से पता चल रहा है कि जल क्या है, तो जल भी एक नवीकरणीय योग्य संसाधन है। आगे बात करें तो देखिए, हम जानते हैं कि पृथ्वी में तीन भाग जल एवं एक भाग स्थल है और यह जल समुद्रों, नदियों, झीलों और खेतों में है। जब सूर्य का प्रकाश इस जल पर पड़ते हैं तो यह जल वाष्प बनकर उड़ता रहता है। बात समझ में आया? हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी जो हमारा है, यहाँ पर तीन भाग जल है और एक भाग स्थल है। ये जल आपको मिलेगा समुद्र में, नदियों में, तालाबों में, झीलों में, खेतों में। और इन सभी ये जो जल है इस पर जब सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो यह वाष्प बनकर ऊपर उड़ता है, ठीक है। फिर फिर जब यह वाष्प ठंडे हो जाते हैं तो बादल का रूप ले लेते हैं, जिससे वर्षा होती है और यह जल फिर हमारी पृथ्वी पर वापस आ जाती है। क्लियर है? और ये जो वाष्प है, ये जो भाप है, यह जब ठंडे हो जाते हैं तो बादल का रूप ले लेता है और यही बादल से पुनः वर्षा होती है और यही मतलब वर्षा होती है और वर्षा का जो पानी होता है वो फिर से जाकर समुद्रों में जमा हो जाता है। यानी मतलब ये जल पृथ्वी पर पुनः वापस आ जाती है और इस प्रकार से ये चक्र चलते रहता है, जिसे हम लोग जल चक्र भी कहते हैं। अभी देखिए यहाँ पर लिखा है कि जिसे क्या कहते हैं, जल चक्र कहा जाता है। और यह प्रक्रिया चलते रहती है जिससे हमें पानी हमेशा मिलता रहता है। अतः जल एक नवीकरणीय संसाधन है। बात समझ में आया? और ये जो प्रक्रिया है, ये जो प्रोसेस है, ये चलते रहती है, जिसे हम लोग जल चक्र कहते हैं। और इससे हमको क्या होता है, पानी एकदम मिलते रहता है। और इस प्रकार से जल क्या है, एक नवीकरणीय संसाधन है। तो चलिए चित्र के माध्यम से समझते हैं। इस चित्र को आप ध्यान से देखिए, चित्र क्या कह रहा है। जैसे कि यह हमारा एक नदी है, यह हमारा नदी है मान के चलिए। यहाँ पर देखिए ये हमारा सूर्य है, यहाँ पर सूर्य का प्रकाश यानी कि सूर्य की किरणें इस पर पड़ रही है। जैसे सूर्य की किरणें इस पर पड़ रही है तो ये जलवाष्प बनकर ऊपर उड़ रहा है। और यही जलवाष्प क्या होता है, जब ठंडे हो जाते हैं तो बादल का रूप ले लेता है। और यही बादल क्या होता है, फिर क्या होता है, ये जो बादल है यह आगे जाकर बरसने स्टार्ट हो जाता है और पुनः यह पृथ्वी पर आ जाती है। और इस प्रकार से यह प्रोसेस चलता रहता है। मतलब जल चक्र का ये जो प्रोसेस है ये चलता रहता है और कभी भी पानी की कमी नहीं होती है। इस इस आधार से हम बोल सकते हैं कि जल क्या है, कि नवीकरणीय योग्य संसाधन है। समझ में आया? आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन देखिए सर, अगला क्वेश्चन क्या है कि राजस्थान के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में वर्षा जल संग्रहण किस प्रकार किया जाता है, व्याख्या करें। तो राजस्थान जैसे इलाकों में मतलब पानी की मतलब जो समस्या होती है ना बने रहती है, तो इस प्रकार के इलाकों में मतलब वर्षा जल संग्रहण किस प्रकार से किया जाता है, ये चीज़ आपको बताना है। तो देखिए इसके उत्तर को, उत्तर तो राजस्थान भारत का एक बहुत बड़ा मरुस्थल है। राजस्थान क्या है, भारत का एक बहुत बड़ा मरुस्थल है। मतलब क्या हो गया कि जहां पर आपको रेत ही रेत मिलेगा, यहाँ पर पानी की समस्या एकदम बहुत ही अधिक मात्रा में होती है। जहां पर हमेशा पानी की कमी होती है क्योंकि वहां बहुत ही कम मात्रा में वर्षा होती है। वहाँ के लोग इस पानी की कमी को दूर करने के लिए तालाबों, झीलों इत्यादि का निर्माण किया। बात समझ में आया? वहाँ के जो लोग हैं उन लोगों ने पानी की कमी को दूर करने के लिए तालाब, झील ये सब का निर्माण किया, लेकिन फिर भी यहाँ पर लिखा है कि फिर फिर भी पानी की समस्या पूरी तरह से दूर नहीं हुई। बात समझ में आया? उन लोगों ने तालाब, झील का निर्माण किया, लेकिन जो पानी की समस्या थी वो मतलब दूर नहीं हुआ, मतलब ठीक नहीं हुआ। फिर क्या होता है कि फिर राजस्थान के लोगों ने वर्षा जल संग्रहण करना प्रारंभ कर दिया। फिर राजस्थान के लोगों ने क्या किए, वर्षा जल संग्रहण करना स्टार्टिंग किए। तो राजस्थान के अर्धशुष्क क्षेत्रों में वर्षा जल संग्रहण निम्न प्रकार से किया जाता है। अब किस प्रकार से किया जाता है, चलिए अपन लोग आगे बात करते हैं। तो देखिए बच्चों किस प्रकार से किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर पहला पॉइंट कि राजस्थान के अर्धशुष्क क्षेत्रों में रहने वाले लोग घर के छत को ढलवां बनाते हैं। और वहाँ पर जितने भी लोग रहते हैं जो घर का छत होता है उसको ढलावां टाइप का बनाता है, ताकि जो भी पानी रहे वो एकदम सीधे सीधे मतलब नीचे आ जाए, ठीक है। वहाँ के लोग वर्षा के जल को संग्रहण करने के लिए घर में अथवा आंगन में एक बहुत बड़ा भूमिगत टंकी बनाते हैं। बात समझ में आया कि वहाँ के जो लोग हैं उन लोग क्या करते हैं, एक बहुत बड़का सा भूमिगत टंकी बनाते हैं। अब कोई कोई आदमी अपने घर में बनाते हैं तो कोई कोई व्यक्ति अपने आंगन में बनाते हैं। घर के छत से एक पाइप टंकी तक जुड़ा हुआ होता है। घर का जो छत होता है वहां से एक पाइप लिया जाता है और टंकी जो भी रहता है टंकी में जोड़ दिया जाता है। आगे देखिए तो क्या होता है कि वर्षा का पहला पानी उन लोग छत, टंकी, पाइप इत्यादि धोने में लगा देता है और वर्षा का पहला पानी का संग्रहण नहीं करता है। बात समझ में आया? जो भी लोग हैं वहाँ पर जिस जो भी लोग इस प्रकार से वर्षा जल संग्रहण करते हैं तो जो पहला जो पानी होता है उसको बहा देता है, ठीक है। बात समझ में आया? और जो उसके बाद का जो पानी होता है उसको संग्रहित करता है, मतलब पहला पानी का उन लोग संग्रहण नहीं करता है। टंकी में एक मशीन लगा हुआ होता है जो पानी को फिल्टर करता है। बात समझ में आया? टंकी में क्या होता है, एक मशीन भी लगा दिया जाता है जिससे जो भी पानी मतलब जाता है वहां पर उस पानी को वो क्या करता है, फिल्टर करता है।
राजस्थान के लोग इस पानी का उपयोग बहुत दिनों तक कर पाते हैं। इस तरह राजस्थान के लोग वर्षा जल संग्रहण करते हैं। बात समझ में आया? और ये जो पानी है, इस पानी का यूज राजस्थान के लोग बहुत दिनों तक करते हैं और इस प्रकार से राजस्थान में वर्षा जल संग्रहण किया जाता है। समझ में आया? क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ें और आगे के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है सर, देखिए अगला हमारे पास क्वेश्चन कि वर्षा जल संग्रहण क्या है तथा वर्षा जल संग्रहण के उद्देश्य एवं लाभ को लिखें। तो देखिए वर्षा जल संग्रहण में क्या कि जो वर्षा का जो भी जल होगा उसको एक जगह पर इकट्ठा करना यानी कि संग्रहित करना, इसे ही हम लोग वर्षा जल संग्रहण कहेंगे। तो देखिए क्या है कि वर्षा के जल को किसी एक खास माध्यम से इकट्ठा करना तथा बाद में इसका उपयोग करना वर्षा जल संग्रहण कहलाता है। बात समझ में आया? वही चीज़ है। तो यहाँ पर आगे क्या है कि वर्षा जल संग्रहण के उद्देश्य एवं लाभ, यहाँ पर आप नीचे यहीं पर आप वर्षा लिखिएगा सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। ये जो वर्षा यहाँ पर मैंने लिख दिया है इसको आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर लिख दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। तो वर्षा जल संग्रहण के उद्देश्य एवं लाभ, तो वर्षा जल संग्रहण का क्या मतलब उद्देश्य है और क्या इसका प्रॉफिट यानी कि क्या लाभ है, तो चलिए इस बात को अभी हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर कि वर्षा जल संग्रहण करके हम लोग इसका उपयोग गर्मी के दिनों में भी कर सकते हैं। अगर वर्षा जल संग्रहित अगर हमारा पानी रहेगा ड्रम में या फिर कहीं पर भी टंकी में अगर वर्षा जल संग्रहित रहेगा तो ये जो पानी होगा इस पानी का यूज हम लोग गर्मी के दिनों में भी कर सकते हैं। किसी कारण यदि किसी साल वर्षा कम हो तो हम लोग इस पानी से खेतों की सिंचाई कर सकते हैं। बात समझ में आया? यहाँ पर क्या कहा गया है कि मान के चले कि किसी साल वर्षा मतलब कम मात्रा में होता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ये जो पानी है इस पानी से खेतों की सिंचाई भी कर सकते हैं। वर्षा के दिनों में रोड जल से पूरी तरह से भर जाते हैं, अतः वर्षा जल संग्रहण करके रोड को जल जल यहाँ पर जल लिखिएगा, ठीक है, रोड को जल से पूरी तरह से भरने से रोका जा सकता है। तो वर्षा जल संग्रहण करके हम लोग क्या कर सकते हैं, जो भी मतलब जल रहेगा, मतलब क्या कर सकते हैं, जल को हम लोग क्या कर सकते हैं, जो रोड में जमा हो जाता है उसको रोड में हम लोग जमा होने से भी रोक सकते हैं। वर्षा जल संग्रहण करके भौमजल स्तर बढ़ाया जा सकता है। जो भौमजल स्तर धीरे धीरे जो नीचे जा रहा है तो वर्षा जल संग्रहण करके हम लोग इस प्रॉब्लम का भी सॉल्व कर सकते हैं। आगे बात करें तो आगे देखिए, और यही हमारे इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन है कि परंपरागत वर्षा जल संग्रहण की पद्धतियों को आधुनिक काल में अपनाकर जल संरक्षण एवं भंडारण किस प्रकार किया जाता है। तो परंपरागत वर्षा जल संग्रहण की पद्धतियों को आधुनिक काल में अपनाकर जल संग्रहण एवं भंडारण निम्न प्रकार से किया जाता है। जैसे कभी हम लोगों ने पढ़ा कि राजस्थान में किस किस प्रकार से किया जाता है, बस आपको वही चीज़ लिख देना है कि क्या लिखना है कि राजस्थान के अर्धशुष्क क्षेत्रों में निम्न प्रकार से वर्षा जल संग्रहण एवं भंडारण किया जाता है। क्लियर है? राजस्थान में किस प्रकार से किया जाता है, जो अभी मैंने आपको बताया सेम टू सेम आपको वही चीज़ लिखना है कि राजस्थान के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में रहने वाले लोग घर के छत को ढलवा बनाते हैं, पहला बात। वहाँ के लोग वर्षा के जल को संग्रहण करने के लिए घर में अथवा आंगन में एक बहुत बड़ा भूमिगत टंकी बनाती हैं, भी मैंने आपको पढ़ाया। घर के छत से एक पाइप पाइप टंकी तक जुड़ा हुआ होता है, ये भी चीज़ अभी मैंने आपको बता दिया। फिर यहाँ पर ये जितने भी क्वेश्चन का जो भी हमारे पॉइंट है, सारे के सारे पॉइंट का भी मैंने आपको बता दिया। क्या बताया और यहाँ पर कि वर्षा का पहला पानी उन लोग छत टंकी पाइप जो भी होता है धोने में लगा देता है, वर्षा जल का संग्रहण मतलब नहीं करता है, ये मैंने आपको बताया। टंकी में एक मशीन लगा हुआ होता है जो पानी को फिल्टर करता है, ये भी आप समझ गए। राजस्थान के लोग इस पानी का उपयोग बहुत दिनों तक कर पाते हैं, इस तरह राजस्थान के लोग वर्षा जल संग्रहण करते हैं। समझ में आया? तो ये था इसका फंडा, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा जो अगला लेक्चर आएगा, अगले लेक्चर में हम लोग भूगोल के चैप्टर नंबर फोर को पढ़ेंगे, जिसका नाम है कृषि। सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे इसके एक अंक वाले क्वेश्चंस के ऊपर, यानी जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे सारे के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे। फिर इसके बाद हमारा जो अगला लेक्चर आएगा उस वहाँ पर हम लोग कृषि चैप्टर के कंप्लीट क्वेश्चंस को देखेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.